Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे STAFF SELECTION COMMISSION SSC की न्यू Recruitment Notification जो कि फ्रेंड्स से निकाली गई है आपके फ्रेंड्स से Combined Graduate Level Examination 2020 के लिए। और इसका जो फॉर्म है ये आप 29/12/2020 से 31 जनवरी 2021 तक फिल कर सकते हैं। इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में, कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाइए, डिटेल्स को चेक कीजिए। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो friends like, subscribe and share जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं इस वीडियो पे और इसके लिए सबसे पहले आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको देखिए कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी होगी। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा do you have Aadhaar card. अगर फ्रेंड्स आपके पास आधार कार्ड अवेलेबल है आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और उसके बाद अपना जो आधार कार्ड नंबर है 12 डिजिट का वो आप यहाँ पर दो बार फिल करेंगे। अब मान लीजिए आपके पास आधार कार्ड नहीं है या फिर आप किसी कंडीशन की वजह से आप मल्टीपल रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और आधार कार्ड नंबर यहाँ पहले से ही पहले से ही बता रहा है कि प्रोवाइडेड है, आपका अवेलेबल है, तो आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको नो करना है। और उसके बाद यहाँ पर टाइप ऑफ आईडी में आप कोई भी अदर आईडी सेलेक्ट कर सकते हैं, चाहे ड्राइविंग लाइसेंस हो, पैन कार्ड हो, पासपोर्ट हो, वोटर आईडी हो, कोई भी ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लेंगे, उसका नंबर आप यहाँ पर दे देंगे। अगर फ्रेंड्स यहाँ पर आप पहली बार कर रहे हैं और आधार कार्ड आपके पास अवेलेबल है, आप यस कर सकते हैं और अपने आधार कार्ड का नंबर भी दे सकते हैं। इसके बाद जो भी जानकारी आप फिल करेंगे ये दो दो बार आपको एंटर करनी होगी। जैसे आपका यहाँ पर नाम आपको एंटर करना है तो ये भी आप दो बार एंटर करेंगे। दो बार एंटर करने का मतलब यही है, फायदा यही है कि आपका कोई भी गलती होगी वो यहीं पर ही आपको पकड़ में आ जाएगी। इसके बाद है आपने कभी अपना नाम चेंज किया है तो यस करके अपना बदला हुआ नाम दे सकते हैं, नहीं तो नो करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है आपका फादर नेम जो कि आप यहाँ पर एंटर करने वाले हैं, इस भी आपको दो बार एंटर करना है। उसके बाद आपका जो मदर नेम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है और ये भी दो बार आप एंटर करेंगे। इसके बाद है आपका D O B section, date of birth section, जो कि मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग आएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस कैलेंडर पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये भी फ्रेंड्स आपको देख रहे होंगे दो बार ही आपको सेलेक्ट करने को मिलता है, तो आपको आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद है आपको आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल। अब क्वालिफिकेशन में भी सिर्फ 10 की डिटेल, ये ध्यान रखिएगा। आप चाहे फॉर्म सीजीएल का भरें, एमटीएस का भरें या फिर आपको जेई का भरें, कुछ भी फॉर्म भरें, स्टेनो का भरें, आपको रजिस्ट्रेशन में 10 की डिटेल ही फिल करनी होती है। इसमें फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका एजुकेशन बोर्ड सेलेक्ट करना है। तो बोर्ड्स की देखिए सारी लिस्ट आपको यहाँ मिल जाती है, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका बोर्ड है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और ये सेम आपको दो दो बार ही यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको ट्वेल्थ टेंथ का सॉरी रोल नंबर आपको यहाँ पर देना है और ये भी आपको सेम यहाँ पर एंटर करना होगा। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग जो भी रोल नंबर है वो आप एंटर कर सकते हैं। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपको देना है, आपने इसको कब पास किया है, ये सब दो दो बार आप एंट्री करेंगे। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद सेलेक्ट करना है लेवल ऑफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन।
अब देखिए आपका जो भी क्वालिफिकेशन है हाईएस्ट वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। अब अगर मान लीजिए आप ग्रेजुएशन के में आप यहाँ पर अपेयरिंग है तो आप यहाँ पर ग्रेजुएशन ही सेलेक्ट कर लें, और अगर आप मान लीजिए ten plus two pass out है तो आप वैसे ही सीजीएल के लिए एप्लीकेबल नहीं होंगे। पर अगर फ्रेंड्स आप टेन प्लस टू के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप टेन प्लस टू सेलेक्ट कर सकते हैं, और उसके बाद टेन प्लस टू की वैकेंसी या टेन की वैकेंसी होंगी वो उसमें आप एप्लीकेबल होंगे। अगर आप ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं और ग्रेजुएशन अगर यहाँ सेलेक्ट करते हैं तो उसके बाद आप सीजीएल हो गया, सीएचएसएल हो गया, एमटीएस हो गया, जेई हो गया, या फिर जो भी आपकी वैकेंसीज होंगी उन सभी के लिए आप एप्लीकेबल होंगे। तो अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अपने ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है मोबाइल नंबर का ऑप्शन, तो 10 डिजिट का मोबाइल नंबर और मेल आईडी आप यहाँ डालेंगे। और ध्यान रखिएगा mobile number, mail ID active and valid होनी चाहिए। जब तक ये प्रोसेस कंप्लीट होगी जब तक तो वैलिड रहना ही चाहिए, क्योंकि अगर आप पासवर्ड या रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए तो एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी वेरीफाई करने के बाद ही आप लॉगिन कर पाएंगे। इसलिए ये डिटेल्स आप बिल्कुल सही सही फिल करेंगे। स्टेट या यूटी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, आप जहाँ के भी निवासी हैं, और उसके बाद यहाँ से इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद आपका जो फर्स्ट प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन का वो कंप्लीट हो जाएगा। आपको एक यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और एक साथ में ओटीपी आपके मेल आईडी पर आएगी, वो फ्रेंड्स बाद में आपको वेरीफाई करनी होगी। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जब यहाँ पर आप पहली बार लॉगिन कर लेते हैं, आपको यहाँ पर देखिए आपका पासवर्ड चेंज करना होगा और आपको सबसे पहले जो आपकी मेल आईडी पर आपको पासवर्ड मिला है वो आपको टाइप करना है और एक यहाँ से न्यू पासवर्ड जनरेट करना है। अब जो न्यू पासवर्ड होगा इसमें देखिए कैपिटल लेटर, एक नंबर, एक स्पेशल कैरेक्टर आपका होना ज़रूरी है। ये ध्यान रखिएगा, स्पेशल कैरेक्टर, नंबर और कैपिटल लेटर अगर आप उस पासवर्ड में नहीं रखेंगे तो वो पासवर्ड यहाँ पर जनरेट नहीं होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सैंपल के तौर पर मैं आपको पासवर्ड लिख रहा हूँ कि देखिए हमने यहाँ पर कैपिटल लेटर यूज़ कर लिया, जरूरी नहीं स्टार्टिंग में आप यूज़ करें, जहाँ भी यूज़ करना चाहें वो आप कर सकते हैं। इसके बाद कोई भी स्पेशल कैरेक्टर या कोई भी नंबर्स आपको यूज़ करने हैं, कुछ इस तरह का फॉर्मेट आपका रहना चाहिए। अब आगे पीछे आप जैसा करना चाहें वो कर लीजिए, बस आपका ये ध्यान रखिएगा आपका जो ये अपर केस है ये आपके पास होना चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए और नंबर्स भी होने चाहिए। तो ये पासवर्ड में जब आप इंक्लूड करेंगे तभी वो पासवर्ड यहाँ पर आपका बनेगा और कम से कम आठ कैरेक्टर का आपका पासवर्ड होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको न्यू पासवर्ड जनरेट करना है और उसके बाद यहाँ से आपको सबमिट कर लेना है अपने इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये पासवर्ड है वो सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। आप यहाँ से क्लोज करेंगे और अपने न्यू पासवर्ड के साथ, अपने रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ आप इसमें लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपका जो पहला स्टेप है बेसिक डिटेल का, ये आपका ऑटोमेटिक कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि रजिस्ट्रेशन करते वक्त आप ये डिटेल को फिल कर चुके होंगे। सेकंड डिटेल होगी आपकी एडिशनल डिटेल। अब यहाँ पर देखिए आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलता है, आपको फॉर्म में ये नहीं मिलता, आपको यहीं पर ही चूज करना होता है। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो अगर आपने कोई भी फॉर्म अगर अप्लाई कर रखा है तो आपको वो मॉडिफाई का ऑप्शन भी अवेलेबल नहीं होता। अगर आपने कभी भी अप्लाई नहीं किया, कभी भी का मतलब है कि जिस भी आपने अप्लाई किया था वो प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है और आपका मॉडिफाई का लिंक अगर एक्टिव है और आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का ही इंटरफेस ओपन होगा। सेम आपको यहीं पर ही एडिट करना है और अपने यहाँ पर इस रजिस्ट्रेशन को आप सबमिट कर सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर मॉडिफाई का ऑप्शन अगर आपका एक्टिव है तो ही आप एडिट कर पाएंगे।
फ्रेश कैंडिडेट क्या करेंगे यहाँ पर, तो अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे, जनरल, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर लें। आपकी नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क देना है, तो आपके चेहरे, हाथ, पैर पर कहीं पर भी कोई भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है, चाहे वो ब्लैक मोल हो मतलब काला तिल हो, या फिर आपके कोई कट का निशान हो, बर्न का निशान हो, कोई चोट हो, तो वो फ्रेंड्स आप लिख सकते हैं। अब या तो है नहीं या फिर आप देना नहीं चाहते तो उस कंडीशन में आप नो मार्क दे देंगे। इसके बाद यहीं पर ही आपको सेलेक्ट करना होगा पीएच कैंडिडेट के बारे में, मतलब पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर आप इस कैटेगरी में नहीं आते आप सिंपली नो ही रहने देंगे और ये ऑप्शन का आपका कोई यूज़ नहीं है। अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं और यस करते हैं तो आपको टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आपकी सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद आपको डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर देना होगा। अब यहाँ पर ये बेसिक जानकारी आपको फिल करनी है अपने डिसेबिलिटी की, नहीं है तो आप नो करेंगे तो ये ऑप्शन ऑटोमेटिक बंद हो जाते हैं। इसके बाद आपका पूरा एड्रेस, जो भी आपका पूरा एड्रेस है वो फ्रेंड्स आप यहाँ लिखेंगे। मैंने सैंपल के तौर पर एंटर कर दिया है, आपका पूरा एड्रेस आपको लिखना है। आपका स्टेट कौन सा है इनमें से वो आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका नेक्स्ट ऑप्शन डिस्ट्रिक्ट का। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका पिन कोड आप यहाँ फिल करेंगे। अगर आपका friends permanent and present address same है आप यस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है आप नो पर एंट्री करके मैनुअल एंट्री कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपके ऊपर डिपेंड करता है और अगर आपका एड्रेस सेम है आप सेम इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको जो ये डाटा है आपकी सेव कर देनी है और सेव करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर एक मैसेज मिल जाएगा, तो आप इसे क्लोज कर सकते हैं। और इसके बाद तीसरा ऑप्शन जो डिक्लेरेशन का है, पहले इसमें होता क्या था, आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर भी अपलोड करने होते थे, पर आप यहाँ पर यह बंद कर दिया गया है क्योंकि अगर आपने दिल्ली पुलिस या उसके बाद के फॉर्म में देखे होंगे तो बहुत से कैंडिडेट को दिक्कत आ रही थी कि फोटो एंड साइन वो एडिट नहीं कर पा रहे थे, इसलिए फ्रेंड्स उसके बाद से यहाँ पर अब नई सुविधा चालू कर दी है। अब आप अपने फोटो एंड साइन को अपलोड कर सकते हैं आपके एप्लीकेशन फॉर्म के अप्लाई में। तो यहाँ पर आप इसको एग्री कर देंगे और उसके बाद आप यहाँ से इसको फाइनल सबमिट कर देंगे, आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका लास्ट ऑप्शन है जो कि है ओटीपी का। तो आपके मोबाइल नंबर और एक मेल आईडी पर ओटीपी जाती है। ज़रूरी नहीं है वो मोबाइल पर आए, ज़रूरी नहीं है वो ईमेल पर आए, जिस पे भी पहले आए उसमें से एक ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर दिए गए सबमिट टैब पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है ये कंप्लीट हो चुका है और आपकी जो डिटेल्स हैं वो आपके मेल आईडी पर पहुंच गई होंगी। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है लेटेस्ट नोटिफिकेशन का, आपकी हिस्ट्री का या मॉडिफिकेशन का। तो यहाँ पर ही आप मॉडिफाई कर सकते हैं अगर आपने कोई भी फॉर्म को फिल नहीं किया है, और दो बार आपको मैक्सिमम टाइम मिलता है मॉडिफाई करने का। और इसके बाद फ्रेंड्स आप लेटेस्ट नोटिफिकेशन वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसके बाद आपको जो ऑप्शंस हैं ये ऑटोमेटिक फिलअप मिलेंगे जो कि आप रजिस्ट्रेशन करते वक्त फिल कर चुके होंगे। अब यहाँ पर आपको आपकी एग्जामिनेशन सेंटर्स चूज करने हैं तो आपको यहाँ पर लिस्ट मिल जाएगी। आप जिस भी रीजन से यहाँ पर सेंटर्स को लेना चाहें वो आप ले सकते हैं। Centre first, centre two and centre three आपको यहाँ पर लेना होगा।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं यस कर सकते हैं। आपके length of service, date of discharge और आपने कभी भी बेनिफिट लिया है एक्स सर्विसमैन तौर पर तो आप यस या नो करेंगे यहाँ पर अपनी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो ऑप्शन है यहाँ पर पीएच कैंडिडेट से रिलेटेड है, तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन में यस किया है पीएच में तो आपको ये ऑप्शन आपके ओपन मिलेंगे, नहीं तो आपको ये बंद मिलेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है are you also applying for the post of junior statistical officer. अगर फ्रेंड्स यहाँ पर आप इस पोस्ट के लिए भी आवेदन कर रहे हैं तो आप यस कर सकते हैं और इस पोस्ट के लिए जो आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है अगर आप वो फुलफिल करते हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे। अगर मान लीजिए आप इसकी आपकी क्वालिफिकेशन फुलफिल नहीं करते हैं जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर की तो आप यहाँ पर इनमें नो भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर मान लीजिए आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए आप यस कर सकते हैं और जिस भी कैटेगरी में चाहिए वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपकी हायर क्वालिफिकेशन क्या है, तो आपकी जो भी हायर क्वालिफिकेशन है आप यहाँ से उसको सेलेक्ट करने वाले हैं। इसके बाद है आपको यहाँ पर ग्रेजुएशन है या उसके इक्विवेलेंट है, ये है आपके मैंडेटरी। मैंडेटरी मतलब ये है कि ये जो पोस्ट आप फिल कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपकी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है ये इतनी होनी ही चाहिए, ये आपको यहाँ फिल करनी है। इसके बाद स्टेटस बताना है पास या अपेयर। अगर आप पास कैंडिडेट हैं तो ये आपके ऑप्शन आ जाएंगे। अपेयर में फ्रेंड्स ये आपका ऑप्शन बंद रहेगा पासिंग ईयर का। तो फ्रेंड्स आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका ये ऑप्शन है उसमें पासिंग ईयर आप सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट या फिर यूटी या बोर्ड आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद नेम ऑफ the board आपके सामने आ जाएगा। आपको यहाँ पर जो बोर्ड्स के नाम दिए गए हैं इनमें से बोर्ड आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर ये रोल नंबर का ऑप्शन, आपका परसेंटेज ऑप्शन, सीजीपी ऑप्शन सब बंद रहेगा अगर आप अपेयरिंग करते हैं तो। पास अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो उस कंडीशन में आप यहाँ पर अपना सीजीपीए रोल नंबर एंटर करेंगे। तो दोनों ही तरह के कैंडिडेट पास या अपेयरिंग इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो जानकारी है वो फ्रेंड्स आप प्रोवाइड करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, उसकी जानकारी आपको यहाँ देनी है। तो आप यहाँ पर यस करें या नो करें, आप जैसा करना चाहें वैसे कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। तो फोटो फ्रेंड्स इस पर डेट अंकित होनी चाहिए, तो आपको ब्राउज पर क्लिक करना है और फोटो आपको यहाँ अपलोड कर देनी है। साइज आपको 20 से 50 के बी का दिया गया है फोटो का, सिग्नेचर का है 10 से 20 के बी के बीच में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जब आप फोटो एंड साइन यहाँ पर अपलोड करेंगे आपको प्रीव्यू मिल जाएगा और जो भी डेट फोटो पर अंकित है वो आपको सेलेक्ट करनी होगी। और इसके बाद फ्रेंड्स ये फोटो पर जो डेट है ये सब आपको सही से क्लियर शो कर रही है नहीं कर रही है वो आपको यहाँ पर बतानी होगी। इसके बाद आप यहाँ से इसको एग्री कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स जो ये कैप्चा कोड आपको दिया गया है ये कैप्चा कोड आप यहाँ फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से अपना प्रीव्यू चेक कर लेंगे। प्रीव्यू चेक करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपको लगता है सब डिटेल सही है तो उसके बाद आप चाहें इसको सबमिट कर सकते हैं। और अगर सबमिट करने से पहले आपको लगता है कोई भी गलती आपने कर दी है तो प्लीज़ यहाँ पर मॉडिफाई ज़रूर कर लें। सबमिट करने के बाद आप कोई भी चेंजेस या एडिट नहीं कर पाएंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है वो प्रोविजनली एक्सेप्टेड हो जाएगा। आप चाहें तो यहाँ से इसका प्रिंट निकाल सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर आप पेमेंट वाले ऑप्शन पर जाएंगे अपने पेमेंट को करने के लिए। अगर फ्रेंड्स मान लीजिए आपका पेमेंट नहीं लगता है तो आप यहाँ पर नो भी कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर आपको मैनुअल ऑप्शन मिल जाएंगे आपके पेमेंट करने के लिए, जिसमें आप चाहें तो आपको यहाँ पर चालान का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम आती है ऑनलाइन पेमेंट करने में, आप ऑफलाइन चालान जनरेट कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स अपना जो पेमेंट स्टेटस है वो आप चेक कर सकते हैं। अगर आपका पेमेंट अटक जाता है तो आप डबल वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं अपने पेमेंट की। तो सारे ऑप्शंस के लिंक आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको ऑनलाइन एंड ऑफलाइन का ऑप्शन मिल जाएगा। आप चाहे ऑनलाइन करना चाहें पेमेंट या ऑफलाइन करना चाहें, जैसे भी आप करना चाहें वैसे अपने पेमेंट को कर सकते हैं। यहाँ पर आपको नेट बैंकिंग, कार्ड का ऑप्शन, जो भी आप जिस तरीके से पेमेंट करना चाहें वो कर लीजिए। आपको बस उस ऑप्शन पर क्लिक करना है पेमेंट कंफर्म करने के लिए। पेमेंट करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपका जो, जो स्टेटस है वो चेक करने का ऑप्शन मिल जाता है। अपना स्टेटस आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। पेमेंट अटक गया है तो डबल वेरिफिकेशन कर सकते हैं, अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर सकते हैं और फाइनल अपना प्रिंट निकाल कर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी डिटेल मैंने आपको बताई है वो सारी जानकारी अवेलेबल है वीडियो डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.